आप सभी प्रिय दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है इस नए वीडियो में। आज हम बात करेंगे Trident के बारे में, क्यों गिर रहा है, लॉन्ग टर्म के लिए क्या इसका टारगेट है। साथ ही साथ आपको बताएंगे, जैसे हमने अपने पुराने वीडियो में बताया था कि स्टॉक में सारा पैसा एक साथ मत लगाइए क्योंकि अभी ये ओवरबोर्ड जोन में आ गया है। और देखिए वही हुआ, आज एक बड़ी रेड कैंडल बन चुकी है ऑलरेडी, थोड़ा और नीचे आएगा, पूरा विश्लेषण करेंगे, टेक्निकल एनालिसिस के बेस पे बताएंगे कहां तक आ सकता है और आपको अगर नई एंट्री लेनी है तो कहां पर करना चाहिए एंट्री इसमें। दोस्तों सबसे पहले अगर आपको खबर बताएं क्यों बढ़ रहा था, एकदम इनके जो इन्होंने कमर्शियल पेपर इश्यू किए थे उसका यूटिलाइजेशन ऑफ फंड की वजह से आगे आने वाले समय में अच्छा आउटपुट और नतीजा आने की उम्मीद है, डेप्ट कम हो जाएगा तो इससे इनको प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ेगी। तो ये एक प्राइमरी रीजन था। और साथ ही साथ में इनका Q3 का जो एक्सपेक्टेशन है सेल्स का और एक्सपोर्ट का, वो बहुत ही धाकड़ आने वाला है। ये ट्रेडिंग सर्कल में इंफॉर्मेशन चल रही थी पिछले 2-3 दिनों से कि इसका सेल्स और एक्सपोर्ट क्वार्टर थ्री में much more than compare to quarter two. बताएंगे उसका भी एग्जैक्ट इंफॉर्मेशन जब हम इसका फंडामेंटल व्यू बताएंगे। और ये इसकी वजह से यहां पर ओवरबोर्ड जोन में आ गया था। आइए चलकर पहले खबर को बताते हैं। देखिए जिस दिन ये न्यूज आई थी उस दिन करीब 12-20% के आसपास बढ़ गया था ये शेयर। और उसके बाद में अगर आप इसकी मार्केट कैप की दृष्टि से देखें तो ये कंपनी एक अच्छी कंपनी है, टेक्सटाइल की लीडर है, लार्जेस्ट इंटीग्रेटेड प्लेयर है वर्ल्ड में, और साथ ही साथ में इनके पास में टेरी टॉवल का सबसे बड़ा लार्जेस्ट मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी है। एक सिंगल छत के नीचे सबसे बड़ी कॉटन यार्न स्पिनर है और साथ ही साथ में स्ट्रॉ बेस्ड पेपर बनाने की सबसे बड़ी कंपनी है। तो बहुत अलग-अलग डाइवर्सिफाइड बिजनेस है, बेड लिनन बनाते हैं, टॉवल्स बनाते हैं, पेपर बनाते हैं, इसलिए एक मल्टी डायमेंशनल कंपनी कह सकते हैं आप इसको। प्राइमरी रेवेन्यू टेक्सटाइल से आता है। मार्केट कैप की दृष्टि से 7,600 करोड़ की कंपनी है, तो एक मिड कैप की तरह से इसको ट्रैक कर सकते हैं। आप अगर चाहें तो 5% तक इसमें अपने पोर्टफोलियो को निवेश कर सकते हैं। अब देखिए हम बात कर रहे थे सेल्स की, यहां पर क्वार्टर थ्री में इसका पैट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की एक्सपेक्टेशन 150 करोड़ के आसपास है। पिछले क्वार्टर में 10 की बजाय 100 करोड़ हो गया था, अभी यहां पर 150 करोड़ का पैट की एक्सपेक्टेशन है और सेल्स जो है करीब करीब 1400 करोड़ की एक्सपेक्टेशन है। तो अच्छा रिजल्ट आने की उम्मीद है क्योंकि एक्सपोर्ट में बहुत अच्छा फायदा मिला है इन लोगों को। तो और इंटरेस्ट उन्होंने रिड्यूस कर दिया है जिससे उनकी प्रॉफिटेबिलिटी और भी ज्यादा बढ़ जाएगी। देखिए 27 करोड़ की बजाय 12 करोड़ का इंटरेस्ट दिया सितंबर में और फर्दर रिड्यूस होने की चांसेस है इसको यहां पर। अब अगर इसको शेयर होल्डर पैटर्न देखा जाए, बहुत अच्छा पैटर्न है। पैरा जो प्रमोटर है उनके पास 71% की शेयर्स हैं, पब्लिक के पास 25% का शेयर है यहां पर। अब टेक्निकल एनालिसिस के बेसिस पर देखें तो देखिए आज यहां से एक बहुत बड़ी कैंडल बनने की शुरुआत हुई थी, ऊपर रेड कैंडल बनी, पहली 15 मिनट में ही क्लियर हो गया था कि मार्केट नीचे जाएगा। थोड़ा समझने की कोशिश की, उसके बाद से फिर यहां नीचे आया, फिर ये नीचे आया और यहां पर फ्लैट, और अब यहां पर चौदह रुपए पिचासी पैसे के आसपास ट्रेड कर रहा है। दोस्तों हमने थोड़ा सा सतर्क किया था कि आप यहां पर मत खरीदिए क्योंकि ये गिर जाएगा, और देखिए वही हुआ, अभी चौदह रुपए पिचासी पैसे के आसपास गिर चुका है। तो इसकी फंडामेंटल एनालिसिस के बेसिस पर आपको क्लियर इंफॉर्मेशन है कि लॉन्ग टर्म के लिए बहुत अच्छा है। अगर आप टेक्सटाइल सेगमेंट में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो Trident is one of the best company. आपको शायद पता ना हो कि टेक्सटाइल जो हमारा है सेकंड लार्जेस्ट एम्प्लॉयर है। सबसे पहला शायद पता ही हो आपको, खेती में सबसे ज्यादा एम्प्लॉयमेंट होते हैं, पर टेक्सटाइल जो है, जो ऑर्गेनाइज सेक्टर है, उसमें टेक्सटाइल में सबसे ज्यादा होता है। Please consult your financial advisor before investing in trading. अब अगर हम बात करें इसके टेक्निकल एनालिसिस की, तो इंट्राडे का चार्ट देख लिया है। अब देखिए हम आपको दिखाते हैं डेली के बेसिस पर। अगर यहां पर हम आरएसआई का दिखाएं, इसमें आरएसआई ऊपर चली गई थी दोस्तों, 80 के ऊपर एक आरएसआई पॉजिटिव होती है, 89 तक चली गई थी, हमने मना किया था यहां पर मत खरीदिएगा। देखिए अब ऑलरेडी 15 के आसपास आ चुका है इसका भाव, और आरएसआई का लेवल 77 है। अभी और आरएसआई नीचे गिरेगी, 77 के आसपास सस्टेन नहीं कर सकती है आरएसआई, आपको ये बात समझनी है। तो अगर हम देखें यहां पर इसको डेली चार्ट के बेसिस पर आपको दूसरा एंगल दिखाएं from another study, Bollinger band, one of our favourite indicator, तो उससे देखेंगे बुलिंजर बैंड के अभी भी बाहर है, तो कहां आने की उम्मीद है? अगर इसको प्रोजेक्टाइल निकाला जाए तो आने वाले समय में शायद ये साढ़े बारह से तेरह रुपए के बीच में ये इसके मीन से मिलेगा। तो यहां से अभी नीचे गिरने की उम्मीद है इसकी, इस बात का ध्यान रखिए। अब अगर हम यहां पर आपको इसका एक और पैरामीटर दिखाने की कोशिश करेंगे जिससे आपको समझ में आएगा कि कैसे टेक्निकल एनालिसिस को अच्छा कर सकते हैं। और भी आप Fibonacci arch, one of our favourite indicator, यहां से देखिए अगर ऊपर से गिरना शुरू हुआ है तो सबसे पहला जो सपोर्ट है बारह रुपए अस्सी पैसे का है। और देखिए ये कोई कोइंसिडेंस नहीं है दोस्तों, हमने बुलिंजर बैंड के बेसिस पर भी बारह रुपए पचास पैसे और तेरह के बीच में निकला था, और यहां पर भी बारह रुपए पिचासी पैसे के आसपास एक सपोर्ट आ रही है। तो अगर आपको इसमें क्वांटिटी खरीदनी है तो सबसे पहली क्वांटिटी आपको बारह रुपए पिचासी पैसे के आसपास खरीदनी है, वन थर्ड लॉट यहां पे खरीद सकते हैं। दूसरा क्वांटिटी अगर आपको खरीदना है तो जो उसका नेक्स्ट मेजर सपोर्ट है वो रहेगा करीब करीब दस रुपए के आसपास, उसको अपना लगा के रखिए। शायद कुछ दर्शकों को ये बात समझ में ना आए या अच्छी ना लगे कि पंद्रह रुपए से हम कैसे कह रहे हैं दस रुपए। दोस्तों बहुत सारे चैनल ने कहा था यहाँ पंद्रह रुपए के बाद पचास आएगा टारगेट। देखिए दोस्तों पंद्रह के फिर से नीचे आ गया है। थोड़ा आप समझिए इस बात को, यूनिडायरेक्शनल मूवमेंट नहीं होता है स्टॉक में, टेक्निकल पैरामीटर भी बहुत वैल्यू रखते हैं, बहुत इंपॉर्टेंस रखते हैं। तो इसके बेसिस पर अगर हम यहां पर बात करें तो अभी मत खरीदिए, इसको आने दीजिए, जो रेंज हमने बताई है उसमें अपने अकॉर्डिंगली खरीद सकते हैं।
स्टैगर्ड मैनर में हमेशा खरीदेंगे, फायदा रहेगा। हमारे चैनल का फाइव बाय फाइव रूल ध्यान रखना। और साथ में हम इस स्टॉक में बहुत बुलिश हैं डे वन से, हमने इसको नौ रुपए से खरीद के रखा है अपने पोर्टफोलियो में। पचास हमारा टारगेट है आने वाले ढाई साल के अंदर। Recommendation simple, buy and hold करके रखिए, बट राइट लेवल पर बाय कीजिएगा, रॉन्ग लेवल पे बाय करेंगे तो थोड़ा सा दिक्कत हो सकती है। स्टॉक मार्केट में लर्निंग बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। कुछ लोग पैसे गवा कर लर्न करते हैं, कुछ लोग राइट तरीके से लर्न करते हैं। हमने एक कस्टमाइज प्रोग्राम डिफाइन किया है, आठ हजार रुपए फीस है सिर्फ जनवरी महीने के लिए। अगर जनवरी महीने में नहीं एनरोल किया तो आपको एक्स्ट्रा पैसे देने पड़ेंगे, जिसमें आपको स्टॉक मार्केट की सिखाया जाएगा और साथ ही साथ में Intraday Trading सिखाई जाएगी निफ्टी एंड बैंक निफ्टी के फ्यूचर एंड ऑप्शन में। हैंड होल्ड कर कर आपको बताया जाएगा कौन सी ट्रेड की है और गलती होंगी। ये बात समझिए दोस्तों, गलती नहीं है ऐसा कोई कहे कि कभी भी आपको स्टॉक मार्केट ट्रेडिंग में लॉस नहीं होगा, लॉस होता है दोस्तों, पर आपको उनसे सीखना है, वही हम यहां पर कराते हैं। अगर आप चाहिए सर्विस तो हमें मेल ड्रॉप कर सकते हैं। चार वीडियो प्रस्तुत है आपके लिए। जय हिंद, जय भारत, आपका दिन मंगलमय हो। Bye guys.